Welcome to the studio traders. HDFC Bank को आज के दिन हमने ट्रेड किया था, किस तरह से हमने इस स्टॉक को सिलेक्ट किया और ओवरऑल हमारी एनालिसिस क्या रही है, इसके ऊपर आज के दिन हम डिस्कशन करेंगे। इससे पहले देखिए डे टाइम फ्रेम पर जब हम लोग HDFC Bank को देखेंगे तो सपोर्ट, हालांकि बाई किया तो सपोर्ट तो इंपॉर्टेंट हो गई, बट यहाँ पर आप एक लाइन देख रहे हो जिसको कि हमने एज अ रेजिस्टेंस रिएक्ट कर रखा है, बिकॉज कई बार ऐसा हुआ है कि सबसे पहले तो एक रेंज मार्क कर देते हैं। देखिए हाई पर ये एक रेंज हम पुटअप कर देते हैं। यहाँ पर एक ओवरऑल आप जब नेकेड आई से देखोगे, कुछ एरोज मार्क करेंगे, उससे हेल्प मिल जाएगा आपको समझने में। ये देखिए प्राइस अप में रहा है इस रेड वाली लाइन के ऊपर चार दिन तक। जैसे प्राइस हमारा नीचे की तरफ निकला, इसने रेजिस्टेंस खाना शुरू कर दिया अप साइड से। देखिए किस तरह से ये रिजेक्ट हो रहा है इस एक लेवल से। इसके बाद में एक दूसरी एक रेंज हम लोग यहाँ पर डालते हैं, लाइक वो रेंज हमारी होगी एक सपोर्ट करिए। सो एक ये वाला पूरा जोन है जो कि लोअर टाइम फ्रेम और हायर टाइम फ्रेम दोनों के ही अकॉर्डिंग एक बहुत बेहतर सपोर्ट हमको ये क्रिएट करके दे रहा है, सेम लेवल सेम रेंज। यहाँ पर हो क्या रहा है कि प्राइस जैसे ही नीचे की दिशा में निकल रहा है, नीचे का मोमेंटम हो रहा है, और अप साइड की तरफ जब जा रहा है तो अप साइड के मोमेंटम हो रहे हैं। जैसे देखिए यहाँ से प्राइस हमारा नीचे की तरफ निकला है तो ये नीचे की दिशा में निकल गया, और यहाँ से देखिए तीन दिन से लगातार सेम लेवल से प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा है, सेम लेवल से। जब आप लोअर टाइम फ्रेम पर देखोगे तो यहाँ पर बहुत अच्छा price action देखने को मिलेगा। आज ही ये स्टॉक हमको सेम लेवल पर यहीं पर मिल गया, आज भी यहीं पर मिला। दैट्स वाई हमने HDFC Bank को इसके सेक्टर के साथ कोरिलेट किया और इसे ट्रेड कर दिया। बहुत सिंपल, बहुत स्मूथ सेटअप HDFC Bank का हमें आज के दिन देखने को मिला था। तो एक बार सबसे पहले जल्दी से हम लोग अपनी ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। इससे पहले देखिए लोअर टाइम फ्रेम पर भी आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी, आगे चलकर इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले एक काम करते हैं, यहाँ पर हम लोग एक अपनी ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। सो एस्प्रेसो एंड लॉगिन करते हैं इसके ऊपर जल्दी से। प्री लॉगिन है, परफेक्ट, ठीक है। सो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले अपनी पोजीशन बुक देखते हैं। सो पोजीशन बुक ओपन करेंगे एंड ओवरऑल जो अपना, हाँ ओवरऑल जो अपना प्रॉफिट है आज का twelve thousand eight hundred and ten rupees का राउंड फिगर्स के प्रॉफिट्स हैं। एंड काफ़ी स्मूथ मार्केट का, जैसे आज देखिए ना आपको बहुत सारे स्टॉक्स ऐसे दिखेंगे कि जो बिल्कुल साइडवे रहे हैं। हालांकि किस्मत अच्छी रही हमारी कि HDFC Bank को हमने सेलेक्ट किया, अदरवाइज हमारे वॉच लिस्ट में कई सारे स्टॉक्स मॉर्निंग में थे जो कि साइड में पड़े रहे। ऑर्डर बुक ओपन करेंगे, सो ऑर्डर बुक में आप देख सकते हो टोटल जो अपनी क्वांटिटीज़ हैं सेवन हंड्रेड क्वांटिटीज़ हैं, जिसको कि हमने अपने स्टॉप लॉस के साथ कैलकुलेट करके सेवन हंड्रेड क्वांटिटीज़ कुछ निकाली थी। सो क्वांटिटीज़ हालांकि ज़्यादा ही आ रही थी, सात सौ बीस या तीस कुछ क्वांटिटीज़ आ रही थी लगभग। हमने जो एग्जीक्यूशन किया वो सेवन हंड्रेड क्वांटिटीज़ का किया और ये हमारा स्टॉप लॉस का ऑर्डर है one four six four point nine five. Refresh कर लेते हैं इसको एक बार से, परफेक्ट। सो सेवन हंड्रेड क्वांटिटीज़ हैं, एंट्रीज जो हमने की one four six nine point one zero की हमारी एंट्रीज हैं एंड टारगेट्स जो हमने बुक कर लिए थे one four eight seven point four zero, लगभग डेढ़ परसेंट का momentum HDFC Bank ने हमको शो कर दिया था। वापस से पोजीशन बुक में चलेंगे and twelve thousand, twelve thousand eight hundred and ten rupees का प्रॉफिट्स।
सो, अभी आगे चल करके हम डिस्कशन करेंगे। और हाँ, सबसे मेन पॉइंट जो है आज हमारा कि किस तरह से हम किसी एक स्टॉक के अंदर बाइंग या फिर सेलिंग का अपना व्यू बनाते हैं, इसको ज़रूर देखेंगे। हालांकि कई सारे मेथड्स होते हैं जब हम इस तरह का काम करते हैं कि बाइंग और सेलिंग के व्यूज़ बनाने का। सो, उसमें एक जो सबसे बेसिक तरीका जो होता है जिससे कि आपको ओवरऑल समझ में आ जाएगा कि कैसे हम लोग व्यू डिसाइड कर सकते हैं। सो, काफ़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन होगा आज का, ज़रूर से ज़रूर पूरा देखिएगा। एंड अगर वीडियो अच्छा लगता है ना तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा एंड चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। शुरुआत करते हैं आज के ट्रेड से। देखिए एच डी एफ सी बैंक के अंदर हुआ क्या था, जैसे कि हमने डे टाइम फ्रेम पर कुछ रेंजेस मार्क की थी। सबसे पहले तो जितनी मार्किंग्स हैं उनको सबको रिमूव कर देते हैं। यहाँ पर देखिए कुछ रेंजेस आपको दिख रहे होंगे, जैसे कैंडल्स हम हाईलाइट करें तो चार कैंडल आपको मिलेंगे, चार से पाँच कैंडल, एक दो तीन चार, और आज की कैंडल अपनी पांचवी कैंडल है। प्राइस को आप देखोगे तो सेम लेवल से प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर रहा है, सेम लेवल से। और सेम चीज़ जब हम अप साइड की तरफ ड्रॉ करते हैं तो ये जो ग्रीन वाली कैंडल दिखेगी ना आपको, यहाँ पर क्या हुआ है कि प्राइस जब इसके ऊपर रहता है ना, यहाँ पर देखिए जब प्राइस हमारा इसके ऊपर है, इसके ऊपर है, यहाँ पर है, तो इसके मोमेंटम्स अप साइड की तरफ के देखते हैं। और सेम चीज़ अगर यहाँ पर भी हम आगे की तरफ ड्रॉ कर देते तो यही एरिया हमारा सपोर्ट का एरिया बन जाता है। प्राइस इसी लेवल से आपका अप साइड की तरफ है, कंफ्यूज नहीं होना है। अब देखिए एक लेवल हम लोग ड्रॉ करते हैं इसके अंदर, ये वाला, ये ये पॉइंट्स। चलिए अब इसको समझ लेते हैं कि ये रेंज क्यों इंपॉर्टेंट होती है। हमारा अपना काम क्या होता है। अच्छा, इन सारी चीज़ों को जोड़ते हुए चलिएगा जो अपने टॉपिक्स हैं कि कैसे हम व्यू अपना डिसाइड करते हैं, या यहाँ से अच्छा है कि हम आपको लेकर चलते हैं सीधे व्हाइट बोर्ड पर। अब ऐसे समझिए इसको कि जैसे ये मेरा एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, ये जो रेड वाली लाइन है यहाँ से प्राइस हमारा नीचे की दिशा में गिर रहा है, रेड वाली लाइन से प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर रहा है, यहाँ से भी देखिए नीचे की दिशा में गिरा, फिर से मोमेंटम्स नीचे की तरफ हो रहे हैं। अगेन प्राइस हमारा जब अप साइड की तरफ गया यहाँ से, फिर से देखिए इसके मूव अप में तो हो रहे हैं बट यहाँ से प्राइस हमारा रिजेक्ट हो रहा है। मतलब एक ऐसा एरिया जहाँ से प्राइस हमारा बार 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 नीचे की दिशा में गिर रहा है, यानी कि ये हमारा हो गया एक रेजिस्टेंस लेवल। ओके, अब जस्ट इसका अपोजिट हमें कर देना है कि अगर प्राइस किसी लेवल से हमारा गिर रहा है तो इसके सपोर्ट पॉइंट्स कौन कौन से होंगे। जैसे कि ये तो सिंपल दिख रहा है ना हम लोगों को, ये रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस, अगेन रेजिस्टेंस, फिर से रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस पॉइंट्स। अब प्राइस के सपोर्ट्स अगर हमें फाइंड करने हैं तो कोई एक ऐसा सिग्निफिकेशन हमें देखना पड़ेगा कि प्राइस हमारा जिस लेवल से अप साइड की तरफ मूवमेंट कर रहा है या अप साइड की तरफ इसके मूव आ रहे हैं। अभी हमने कहा ना कि जब हम लोग बात करते हैं कि प्राइस में trend हम किस तरह से आइडेंटिफाई करेंगे या फिर बाइंग करना है सेलिंग करना है, तरीके कई सारे होते हैं। सबसे सिंपल तरीका हम आपको बता रहे हैं कि जिस तरह से आप समझ सकते हो, कोशिश कर सकते हो, अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हो इसके ऊपर तो आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो सकती है इसके ऊपर। एक तो एरिया यहाँ पर क्या हो रहा है कि प्राइस हमारा इस लेवल से नीचे की तरफ नहीं निकल रहा है। देखिए यहाँ से जब ये नीचे की तरफ निकला फिर से हमारी रेंज के अंदर आ गया। अगेन प्राइस हमारा हमारे लेवल के अंदर आकर के ट्रेड करने लगा। यहाँ से भी देखिए प्राइस हमारा हमारे लेवल के अंदर आकर के ट्रेड कर रहा है। अच्छा, होता क्या है इसमें कि जब हम बात करते हैं सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस की, एक्चुअली ये दो वर्ड ऐसे हैं, दो वर्ड या काफ़ी सारे वर्ड्स लाइक कैंडल स्टिक्स हो गए, आपके ट्रेंड्स हो गए, सपोर्ट या रेजिस्टेंस से कुछ वर्ड ऐसे हैं जो बार बार यूज़ में आते हैं। आप जब डिस्कशन करते हो चार्ट एनालिसिस को लेकर के तो ये कुछ वर्ड ऐसे होंगे जो बार बार आएंगे। बार बार आने की वजह से क्या होता है ना कि ये वर्ड आपको इरिटेट करने लगेंगे कुछ समय के बाद, तो आपको लगता है क्या ये वही सपोर्ट, वही सपोर्ट, सपोर्ट, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस हो रहा है, है ना। लेकिन इरिटेट करने होने का मतलब ये तो नहीं ना कि ये चीज़ें अपना काम करना छोड़ देंगे, क्योंकि मार्केट तो ऐसे ही चलेगी। जब भी आप हम, हम लोग रीड करेंगे तो रीड तो ऐसे ही करेंगे। अब यहाँ पर क्या है कि अगर ये रेजिस्टेंस लेवल है और प्राइस हमारा यहाँ से बार बार नीचे की तरफ गिर रहा है, हो क्या सकता है? दो ही चीज़ें होंगी ना कि या तो इस लेवल से लेवल भी आइडेंटिफाई करना आना चाहिए। अब ऐसा तो नहीं कि कहीं पर भी हमारा मन हुआ हमने यहाँ पर लाइन रख दी अपनी और यहीं से अपना व्यू बनाने लगे, तब तो गड़बड़ हो जाएगा। तो पहली कंडीशन तो ये कि लेवल्स आइडेंटिफाई करने आने चाहिए। अब लेवल आइडेंटिफाई कर लेने के बाद में नेक्स्ट बड़ा टास्क जो बचता है वो है कि कोई भी एक्टिविटी अगर हमें करनी है हमारे अपने इस लेवल से ही करनी होगी। अब अगर प्राइस हमारे इस लेवल पर जा रहा है तो कब हम लोग देखेंगे कि यहाँ से ये नीचे की तरफ गिर रहा है, तो इसके तरीके क्या हो सकते हैं कि उस वक्त के price action आपको देखने पड़ेंगे कि प्राइस ने जैसे ही मेरे लेवल को टच किया, ये तो मेरे हायर टाइम फ्रेम की कैंडल्स हो गई, बट जैसे ही प्राइस ने हमारे इन लेवल्स को टच किया, यहाँ से नीचे की तरफ निकल सकता है या फिर ये अप साइड की तरफ जा सकता है। इसके कंफर्मेशंस हमें मिलते हैं लोअर टाइम फ्रेम के अंदर। अब स्टॉक्स के अंदर हम लोग देख रहे हैं कि प्राइस क्या करे, एक अप मूव दिखाया, ब्रेकआउट होते हैं, यहाँ से ज़रूरत पड़ेगी हमें ब्रेकआउट्स की। अच्छा, ब्रेकआउट कितने तरह के होते हैं? एक तो होगा रिटेस्ट, ऐसे प्राइस हमारा ऊपर की तरफ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। दूसरा होता है एग्रेसिव, सीधे प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला गया। और तीसरा जो ब्रेकआउट होता है वो होता है फेल ब्रेकआउट, प्राइस अप में गया, नीचे गिर गया। ये तीन तरह के ब्रेकआउट होते हैं, इसके अलावा और कोई ब्रेकआउट नहीं होता है। यही तीन ब्रेकआउट। कभी अगर समय मिलेगा तो इस वीकेंड या नेक्स्ट वीकेंड हम ये वीडियो अपलोड करेंगे आप लोगों के लिए, देखना आपको बहुत अच्छा लगेगा, समझ में आएगा, बहुत सारी चीज़ें आपको ब्रेकआउट्स को लेकर के क्लियर होंगी। फिलहाल आज के टॉपिक नहीं है। अब जब एक रेंज पर हम लोग अपने इन ब्रेकआउट्स को देख रहे हैं तो हमें ये समझना पड़ेगा कि ये ब्रेकआउट्स एक्चुअली वर्क किस तरह कर रहे हैं। अभी हमने कहा कि जैसे प्राइस हमारा हमारे इस लेवल पर आया तो हमें लोअर टाइम फ्रेम पर प्राइस एक्शंस देखने होंगे। दूसरी चीज़, यहाँ पर जैसे ही हमारा प्राइस है तो हम लोग देखेंगे उस वक्त मेरे सेक्टर के अंदर क्या हो रहा है। लाइक कोई भी स्टॉक अगर हमारा चल रहा है तो उसमें सेक्टर के अंदर उस वक्त क्या हो रहा है। ओवरऑल मार्केट के मोमेंटम्स आपको देखने पड़ेंगे कि प्राइस डाउन साइड में मूव करने की कोशिश कर रहा है या अप साइड में मूव करने की कोशिश कर रहा है। अब जब प्राइस हमारा हमारे रेजिस्टेंस लेवल पर है और ओवरऑल आप मार्केट देख रहे हो एक पॉजिटिव वे में चल रही है, वो बार बार अपने हाइस को ब्रेक कर रही है, स्विंग्स को ब्रेक कर रही है, तो उस वक्त हम लोग भी यही डिसाइड करते हैं कि पूरी मार्केट अगर अपनी पॉजिटिव वे में है और हमारा एच डी एफ सी बैंक एक रेजिस्टेंस लेवल पर है तो वेट करेंगे कि प्राइस हमारा हमारे रेजिस्टेंस को ब्रेक करे और हम अपने एंट्रीज के मेथड्स यहाँ पर अप्लाई करके ये ट्रेड अपना इनिशिएट कर दें, एग्जीक्यूशन कर दें।
समझ रहे हैं ना? अब इसका जस्ट अपोजिट क्या होगा कि प्राइस अगर हमारा हमारे सपोर्ट लेवल पर है तो सपोर्ट पर होने के बावजूद यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं, लाइक ये हमारा एक सपोर्ट एरिया हो गया। अब प्राइस मेरा इस लेवल पर गिर रहा है, फिर अप साइड की तरफ चला गया, फिर से नीचे की तरफ आया। अब जब हम इसको ट्रेड करें तो ये स्टॉक हमारा हमारे लेवल पर है। लेवल पर होने का मतलब ये होता है कि एग्जैक्ट जिस लेवल को हमने प्री डिफाइंड कर रखा है प्राइस हमारा उसी लेवल पर है। अब जैसे ही प्राइस यहाँ पर हमें देखना होगा कि ओवरऑल मार्केट के मोमेंटम्स क्या हो रहे हैं। आप निफ्टी को देखो, आप बैंक निफ्टी को देखो, बड़े हाई वेटेज जो स्टॉक्स हैं उनकी मोमेंटम्स को देख लो, तो आपको ओवरऑल एक सेंटीमेंट समझ में आ जाएगा कि मार्केट करना क्या चाहती है। ज़्यादा एक्सपीरियंस अगर आप होल्ड कर रहे हो या ज़्यादा समय से मार्केट में, तो ये बहुत आम चीज़ें होती हैं, बहुत कह सकते हैं कि सिंपल सी चीज़ होती है जो कि आप समझ सकते हो। उस वक्त अगर आपको ये लगता है अपने एनालिसिस के अकॉर्डिंग कि आज प्राइस का अप मूव मुश्किल है और प्राइस आपका आपके सपोर्ट लेवल पर है, यहाँ पर है, तो जैसे ही प्राइस का आपको वेट करना पड़ेगा, देखिए जैसे प्राइस आपका नीचे की तरफ निकलेगा हम शॉर्ट साइड की तरफ जाएंगे। इस तरह से क्या होता है ना कि एक स्टॉक के अंदर शॉर्ट सेलिंग करने से पहले हम अपना व्यू बना लें। जैसे आज क्या हुआ, हमने आपको कोटक महिंद्रा बैंक दिया, तो कोटक महिंद्रा बैंक के अंदर ऐसी एक्सपेक्टेशन थी हमारी, हम ये सोच रहे थे कि प्राइस अगर अपने रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेकआउट कर देगा अप साइड की तरफ तो मोमेंटम्स इसके हमें अच्छे मिल सकते हैं, आपने देखा होगा। बट हुआ क्या कि कोटक महिंद्रा बैंक ने अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं किया और वो नीचे की तरफ गिर गया। ये भी नहीं कहेंगे वो नीचे गिरा, वो साइडवे हो गया पूरा, वो करीब 130 या 145 पर ऊपर की तरफ गया, यहाँ पर एक छोटी सी ग्रीन कैंडल बनाई, अगेन नीचे की तरफ गिर गया। तो कोई कंफर्मेशन तो थी ही नहीं ट्रेड एग्जीक्यूट करने के, करने के लिए, तो कोटक महिंद्रा बैंक को बिल्कुल हटा दिया। तो मॉर्निंग में हम क्या देख रहे हैं कि एच बैंक भी है, ये भी हमारे साथ में ही है, हमारी वॉच लिस्ट के अंदर है। तो हमने क्या किया कि एच बैंक को ट्रीट किया, क्योंकि कोटक महिंद्रा बैंक के अंदर कंफर्मेशंस नहीं मिल रहे थे, तो एच बैंक को हमने यहाँ पर रखा और इसको भी बाई साइड में ही ट्रेड किया, ऐसा नहीं कि यहाँ पर हमने सेल कर दिया हो। तो ओवरऑल जो एक चीज़ रही कि मार्केट पूरे दिन हमारी अप मूव में ही रही, कोई बहुत बड़ा डाउनफॉल नहीं है, एक तरह से साइडवे ही बोल सकते हैं कि साइडवे ही रही है, लेकिन गिरी नहीं है। तो जिस वजह से क्या हुआ कि हम अपना एक व्यू डिसाइड कर पाए थे कोटक महिंद्रा बैंक के अंदर और एच बैंक के अंदर। आई होप कि चीज़ समझ में आई होगी, समझ रहे हैं ना? इसको एक बार फिर से समझने की कोशिश कीजिए कि ये हमारा एक रेजिस्टेंस लेवल हो गया। अब इस रेजिस्टेंस लेवल पर जब प्राइस हमारा घूम रहा है तो उस वक्त मार्केट मूव किस तरह के कर रहे हैं, लोअर टाइम फ्रेम के कंफर्मेशंस क्या हैं, सपोर्ट्स, रेजिस्टेंस के breakout, swing high swing lows के ब्रेकआउट। हमने बहुत सारे तरीके आपको बताए, जब आप वीडियोस रेगुलर वे में देख रहे हो अपना, तो आपको समझ में आता होगा कि हम लोग डिस्कशन किस चीज़ के ऊपर कर रहे हैं। प्राइस को अगर नीचे की तरफ जाना तो वो क्या करेगा ना, अपने कैंडल्स के लोज ब्रेक करेगा, लोज ब्रेक करेगा। और जब प्राइस अपने लोज को ब्रेक करना बंद करके अपने उस कैंडल के हाइज ब्रेक कर देगा ना, तो मोमेंटम्स आपको अपसाइड की तरफ के दिखेंगे। और सेम चीज़ अप्लाई होती है हमारे लोअर टाइम फ्रेम के अंदर। तो ये सारे पॉइंट वो पॉइंट हैं कि जिसको आपको कोरिलेट करने पड़ेंगे, आपस में कोरिलेट करोगे तो आपको बहुत आसानी होगी। अब एच बैंक पर चलते हैं, मार्किंग्स हमने सारी डिलीट कर दी थी। यहाँ पर एक काम करेंगे हम लोग, जैसे प्रीवियस में आओ, आओगे तो ये एक कैंडल आपको दिख रही होगी, यहाँ पर प्राइस ने क्या किया था, एक गैप डाउन कर दिया था, ये गैप डाउन कर दिया था। इसके बाद से क्या हो रहा है कि प्राइस हमारा हमारे इस लेवल के अंदर रुका हुआ है। और यहाँ पर देखिए ये जो गैप डाउन का एरिया है, ये मेरा एक सपोर्ट का एरिया बन, गैप अप और गैप डाउन के ऊपर भी काफ़ी चीज़ें हमने आपसे बताई हुई हैं। तो यहाँ पर क्या बना, ये एक मेरा एक पूरा जोन बन गया, एक सपोर्ट एरिया बन गया। अब हो क्या रहा है, पिछले तीन दिन से मार्केट इसी लेवल के अप साइड की तरफ ट्रेड कर रही है। एक दो तीन, है ना, एक दो तीन, एग्जैक्ट उसी जगह पर सपोर्ट लिया जा रहा है ना। मेरा जो हायर टाइम फ्रेम का लेवल है one four six two point six five. अब इस ग्रीन कैंडल पर हो क्या रहा है, यहाँ से स्टार्ट होती है अपनी रीडिंग। अब देखिए क्या हो रहा है कि ये एक एरिया मेरा सपोर्ट का एरिया बना ना, प्राइस इसके ऊपर ट्रेवल कर रहा है और नीचे की तरफ आते हुए प्राइस रुक गया। यहाँ से अगेन सेम लेवल पर प्राइस हमारा रिजेक्टन, रिजेक्शन दिखा रहा है, रिजेक्ट हो रहा है डाउन। यहाँ से भी जब अप साइड की तरफ गया तो इसी लेवल तक गया और फिर से यहाँ से देखिए डाउन डाउन। ये देख पा रहे हैं, इसको फिर से समझिए कि प्राइस क्या कर रहा है, अप साइड के मोमेंटम्स। यहाँ पर वॉल्यूम्स को देखिए, वॉल्यूम्स एक्चुअली कर क्या रही हैं कि डिक्रीज हो रही हैं। प्राइस तो हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है बट वॉल्यूम्स, वॉल्यूम्स ऑन कर लेते हैं, वॉल्यूम्स यहाँ पर हमारी गिर रही हैं, वो डिक्रीज हो रही हैं, डिक्रीजिंग वे में है। जैसे कि ये अप साइड और यहीं से जब आप वॉल्यूम्स को देखोगे तो ये डाउन हो रही हैं। और जैसे ही प्राइस हमारा हमारे सपोर्ट एरियाज पर आया, इसके अंदर देखिए वॉल्यूम्स इंक्रीज होने लगे और फिर से देखिए डिक्रीज और यहाँ से फिर volume इंक्रीज, मतलब कि एग्जैक्ट हमारे सपोर्ट एरियाज के अंदर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं। यहाँ पर भी वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं, वॉल्यूम्स इंक्रीज और प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ, मतलब ये जो एरिया बन रहा है वो स्ट्रॉन्ग एरिया हमारा बन करके आ रहा है, स्ट्रॉन्ग एरिया बन रहा है। अब यहाँ पर जो पॉइंट्स अभी हम आपसे डिस्कस कर रहे थे कि प्राइस क्या कर रहा है, एक इस एक पॉइंट से यहाँ से अप मूव बट यहाँ पर रुक जा रहा है, फिर से देखिए अप मूव यहाँ पर रुक जा रहा है, और जब गिरने को होता है तो सेम लेवल हमारा सपोर्ट की तरफ वर्क करता है, यहाँ से गिरा, यहाँ से गिरा, फिर गैप डाउन और मेरे सपोर्ट यानी वन फोर थ्री वन, याद है जो अभी हम लोगों ने डे टाइम फ्रेम पर मार्क किया, वो अपना गैप डाउन वाला एरिया, गैप अप और गैप डाउन वाला एरिया, ये वो पॉइंट्स हैं। अब तीन दिन से मार्केट हमारी इसी लेवल से ऊपर जा रही है, ये one four seven one point five zero का जो लेवल है, दूसरा one four six two point six five का, यहीं से अप मूव अप मूव, ये हमारा डे टाइम फ्रेम का लेवल हो गया। अब हम इसको ऐड करते हैं, अपने कोरिलेट करते हैं कि कैसे हम लोग ये आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं, इसको हमें बाई या फिर सेल के लिए हम कैसे देख रहे हैं, है ना। एच डी एफ सी बैंक को हमने कैसे देखा, क्योंकि मार्केट का मोमेंटम जो भी हमने आपको बताया कि ओवरऑल हमें क्या लग रहा है कि प्राइस हमारा गिर नहीं रहा है, वो स्ट्रॉन्ग वे में है। दूसरी चीज़ जो H D F C bank है, मार्केट का मतलब हम जब निफ्टी को देख रहे हैं या ओवरऑल जो बड़े स्टॉक्स हैं अपने निफ्टी के, हम उनको देख रहे हैं, तो वो हमें एक ओवरऑल सेंटीमेंट शो कर रही है, बड़ा एक पॉजिटिव सेंटीमेंट शो कर रही है। और यहाँ पर भी प्राइस हमारा उसी लेवल पर है जिस लेवल से पिछले तीन दिन से अप साइड के मोमेंटम्स दिखा रहा है और जिस लेवल पर प्राइस हमारा रुक रहा है, बार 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 रुक रहा है। अगर आप इस कैंडल को हाइड करो ना एक मिनट के लिए, अगर इस कैंडल को हम लोग हाइड कर दें तो क्या होगा कि वन फोर सिक्स टू एक ऐसा एरिया बन जाएगा जहां से प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ जा रहा है, बार बार अपसाइड की तरफ जा रहा है।
अब क्योंकि प्राइस हमारा सपोर्ट पर है और मूवमेंट भी हमें कहीं ना कहीं पॉजिटिव दिख रहे हैं, नेगेटिव नहीं दिख रहे, तो इस वजह से हम लोग ये डिसाइड कर पा रहे हैं कि इसमें हमें पॉजिटिव वे में जाना होगा। इस चीज़ का आप यूज़ कर सकते हो किसी भी स्टॉक में। जब हम यहाँ पर अपने टारगेट्स बुक करें तो टारगेट बुक करने का जो पॉइंट्स पॉइंट है हमारे कि प्राइस में अभी हमने याद है आपको बताया था कि ये वाला जो आपका एरिया बन रहा है, ये वाले जो पॉइंट्स बन रहे हैं हमने हमारे, ये रेजिस्टेंस पॉइंट बन रहे हैं। प्राइस हमारा इसी लेवल तक जा रहा है, देखिए इस एक लेवल तक जाने के बाद में ये गिर रहा है नीचे की तरफ। ये देखिए कल भी गया, इसके पहले भी और आज भी। तो इस वजह से जो टारगेट एरियाज थे हमारे वो आज के ये वाले थे। यही एक रेजिस्टेंस लेवल है, एक्सपेक्टेड है कि प्राइस यहाँ तक जाएगा और अगर कहीं ब्रेकआउट कर देता तो सच में एक बहुत अच्छा मूवमेंट हमें मिलता है। ये जो ट्वेल्व थाउजेंड का फाइव ट्वेल्व थाउजेंड के आसपास का जो प्रॉफिट है ना, ये करीब फिफ्टीन सिक्सटीन थाउजेंड हमारा चला जाता अगर एक मूव भी हमें ब्रेकआउट के बाद में मिल जाता, समझ रहे हैं। तो ओवरऑल ये अपनी एनालिसिस है डे टाइम फ्रेम की, और जो पॉइंट अभी हमने समझाया है वो आपको आई होप कि समझ में आया होगा। ओके, सो इस तरह से आप स्टॉक को देखो, समझो। कोई भी स्टॉक जब आपको ट्रेड करना हो ना तो आप इसी तरह से उसको देखो। जब धीरे धीरे करके आपका एक्सपीरियंस बढ़ता चला जाएगा ना तो आप खुद ब खुद देखोगे अपने आप को एक सही वे में आप आगे की तरफ बढ़ते चले जा रहे हो। थैंक्स एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट trading सेशन में। सो तब तक के लिए good bye and we will meet again.